तो आज हम इस्टार्ट कर रहे हमारे कोडिनेशन कंपॉंड का लेक्चर नमर 10 ठीक है लेक्चर नमर 10 में हम मतलब हमारे कोडिनेशन कंपॉंड के ले लाश लेक्चर में जो मैंने आपको ुक on को सिएफ़ सी बाता बता है उससे सबसे पहले कुछ कोन को नचे अफ्टर में आपको उसके आगे की यृ बातों को डिसकस करूं गा ठीक है उसके आगे यह एक एक कि करके हम यहां पर इहां पर देखलेते हैं कि किस तरीके से हम को को स्पारिक तो डील करना है अब देखो यहां पर बोला गया है कॉश्चन कैलकुलेट कैलकुलेट दज़ सी एफ एसी फोर कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स एफ एफ सीक्स थ्री माइनस एड एफ एसी एन सिक्स थ्री माइनस यह हमें कॉश्चन दिया गया है ठीक है आपको समझ में आगया होगा किस तरीके से आपको कैलकुलेट एफ एसी आपको सी एफ सी कैलकुलेट करना आप इसका सॉलुशन समझते बच्चो सबसे पहले हमारे पास कितने कॉमप्लेक्स ही? दो कॉमप्लेक्स ही चलो ठीक है दो कॉमप्लेक्स को दो पार्ट में डिवाट कर दिया ठीक है? पहले में मैंने लिलिया F E F 6 3 minus इसका information लिखेंगे second में मैंने क्या लिया F E C N 6 3 minus ठीक है इसका मैंने information लिख लिया अब information एक एक करके लिखते है बच्चो देखो यहाँ पर आपका F कैसा लिगेंट है F आपका weak field लिगेंट है weak field लिगेंट है और साथ में आपका coordination number कितना है बच्चो coordination number इस compound का कितना होगा बच्चो 6 multiply by 1 monodented है तो कितना आजाएगा 6 इसका मतलब complex आपका कौन सा है octahidal complex है ठीक है अब देखो यहाँ पर F E का oxidation number कितना है बच्चो oxidation number कितना आजाएगा बच्चो यहाँ पर 3 तो यहाँ पर F E कौन से form में exist कर रहा है प्लस 3 और F E के plus 3 form में जो electronic configuration होगा वो क्या होगा अब आप लोग कर सकते हो 3D 5 4 0 ठीक है तो इसका मतलब यहाँ पर F E plus 3 आपका कैसा है बच्चो D 5 configuration में क्यों से configuration में आप लोग को यहाँ पर D 5 configuration में है आपका कौन सा F E plus 3 ठीक है आप यहाँ पर समझ लेते हैं बच्चो तो आप D 5 configuration with the octahidal complex है अब यह आपका कौन से complex है octahidal complex है तो यहाँ पर इस तरीके से हो जाएगा और यह आपका हो गया है और यहाँ पर यह आपका इस तरीके से हो गया है एक दो तीन आप यहाँ पर जो value होगी वह क्या होगी बच्चो देख लेते हैं हमख़ो यह पर जो value होगी वह क्या होगी देख अधो यह पर value होगी आपकी 2 by 5 delta no plus में और यहां पर जो value होती यह होती है बच्चो 3 by 5 delta no actually यह आपका minus होगा लिए आपका प्लस्मी में होगा यहां पर कॉन सा सेंटर होगा बड़े स klis यह मैं ने आप लोगो डिफाइड कर दियुब करते हूं को Immer 16kiego Gio 15pha पांच एक दो तीन 1445 ऑप 5 के लिए theina कि यह बच्यों कि गलो आपस हैं यह आपका फील इसलिए आम इसको इस तरीके से देख के लिखेंगे तो सीएफ हैसी क्या होगा बच्यों जल्दी बोलो 3x5 इंटू इलेक्टरोन माइनस 2 by 5 भाइफ इंटो थ्री एक ट्रो और यहां पर डेल्टा नौट किया यहां पर प्रेरिंग हो रही है नहीं हो रही है तो जी रो पी मतलब पार इन नडिजी क्या ओढ़ाएगी बच्चों यहां पर लिगेंट एक का स्ट्रॉऌंग्फिल्डी लिगेंट अब स्य जवंपनेशं नंबर कितना इसका इसका source कोडियनेशन कितना सब्सक्राइब पर आप यहां पर एफिका ऐको कि तो कितना एगा प्लस थ्री इसका मतलब यहां पर एफी प्लस थ्री है और अगर मैं इसका इलेक्ट्रोनिक कि अगर आप लोग यहां से यहां तक कि अपड़ इनर्जी के कि इनर्जी किरेप कितनी होग बच्चो अब आप लोगे तो यहां पर तीन हे तो दो वाला लेंगे टू बाइफ साइफ माइनस डेल्टा एक दो तीन चार पांच पहले पैरिंग होगी पहले पैरिंग होगी आपके ठीक है अब क्या करेंगे बच्छों को डील करने के लिए cfc cfc कैसे क्लेट करेंगे बच्छों यहाँ पर आप देखो 3 by 5 में कितने लेक्टों ने बच्छों यहाँ पर बच्छों यहाँ पर 5 तो 2 by 5 into 5 बाहर क्या लेंगे डिल्टा नोटी टूटल प्लस कितनी पैरिंग होई यहाँ पर तो एक भी पैरिंग नीथी यहाँ पर दो पैरिंग एक्स्टा होई मतलग दो पैरिंग एनर्जी भी लगी तो यहाँ पर कितना हो चाहेगा बटा यहाँ प प्लस टूपी डेट इससी एफसी वेल्यू आप डिस कॉंप्लेक्स आई होप सो कि अब आपको समझ में आ गया होगा सी एफसी किस तरीके से हम लोग कैल्कुलेट करते काफी एजी है काफी सिंपल है ठीक है अब हम थोड़ा सा सी एफसी के जो हमारे मतलब अप्लिकेशन है सबसे पहले अप्लिकेशन को समझते हैं ठीक ना तो देख लेते हैं आब यहां पर यहां पर समझ लेते हैं अब हम धीले अब देखो siya terhood commercial को अब हम समझ रहे है कि क्योंप्लेक्स की compound complex compound का color कैसे आता है complex compound का color क्या है समझना ठीक है there are three reason to choose to to color compound there are three reason there are three reason there are three reason three reason for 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 color color of complex compound complex compound के color का यहाँ पर तीन रीजन है कितने reason है तीन reason है पहला reason हमारा कौन सा होगा बच्चो first reason जो हमारा होगा बच्चो यहाँ पर dd transition dd transition in partially filled orbital ठीके तो देख लेते हैं 84 detention of electron d d समाजना है यहां पर d d transition of electron transition of electron d d transition of electron only for partially filled orbital all 영상 । इसunda और पार्शली पेडर बैए टीक पाइटल को या वाई दे पारशली टीक अउडेन और बाइटल हुए को आपे यहां पर रभी पर भी नहीं सी कोई एक सामपल नहीं है यह हूं सेंके चाहे लिए का example ले रहो ठीक है तो octidal complex का मैंने example लिया चलो Tatraaidal का भी ले सकते बच्चो इस में कोई ऐसी बात नहीं है हम обол ले सकते का अब देक का लेते हम example अब देखो subtr privates का exactly लिया तो यहां पर क्या जाएगा बच्यों हमारा यहां पर हमारा आ जाएगा तो ब्डाइ फाइव डेल्टा नोट मैनस में और यहां पर हमारा क्या जाएगा माल लिया assume that कि यहां पर मेरा एक इलेक्ट्रोन है यहां पर मेरा एक इलेक्ट्रोन है अब क्या करेगा बच्चो यहाँ पर जैसे ही जैसे ही इस पर कोई विजिबल रे आएगी मतलब कोई यहाँ पर फोटोन आएगा एच नियू एच नियू फोटोन आएगा अब आप लोगों ने पढ़ा होगा एटॉमिक स्ट्रक्चर में कि यहां पर एनर्जी होता है अब यह इस एनर्जी को एब्सॉर्ब करेगा तो यह सिरे ब्सूर यजिड टीस एलेक्टरोन So, then, then it will be transist, it will transist, it will transist, transist from lower energy level, lower energy level, lower energy level, to higher energy level, higher energy level. turtles, higher energy level. ठीक है, आप यहां से जो आपका ध्यान से सुनना, आप यहां से जो आपका energy ये लेगा, यह energy कोई visible reason में लेगी. कौन से, भी स्वीजेन में होगी? मतलब बात को ध्यान से समझना? ध्यान से समझना यह कोई visible spectrum लेगा? लेगा बच्चों यहां से की वि जीवल स्पेक्ट्रम अब देखो विजीवल स्पेक्ट्रम बात को कहां से समझे। person spectrum लेता है weekly spectrum लेगा इसने विजीबल स्पेक्ट्रम को लिया लिया मतलब बिजीबल इसको क्या किया इसने एब्सोर्ब किया तो absorb करती है सुनना यहांद पर की होगा यह वाला कुझ साराइसकें होगा इसका एक नाम नाम उसका पर दो बारेंगे उसने कोई एनर्जी लिया एनर्जी लेने के बाद अगर तुम्हें एनर्जी मिल जाते तो तुम उचलते कुद्ते रहते हो वेसे ही एलेक्ट्रों का फंडा है कि एलेक्ट्रों ने एनर्जी लिया विजिवल स्पेक्ट्रम से रिलेटेड कोई एनर्जी लिया उसको आपने क स्पेक्ट्रम रिलीज करेगा अब स्पेक्ट्रम रिलीज करेगा इसका मतलब उसको क्या बोलेंगे इमीशन स्पेक्ट्रम इमीशन स्पेक्ट्रम क्या बोलेंगे उसको इमीशन स्पेक्ट्रम बात समझ में आना emission spectrum अब यह अलग हो सकता है यह अलग हो सकता है ठीक है यह इनके wavelength के उपड़ डिपेंड करती है किसके उपड़ डिपेंड करती है वेवलेंट के उपड़ अब यह तो concept था आपका अब यह पता किसे पढ़ता है यह आपका ऐसा कुछ होता है समझना वीब ग्योर वीब ग्योर अब बात समझना है या तो यह लिख लो अब आप देखो अगर आपको कोई वायलेट कलर का होगा तो यह कौन सा शो करेगा बच्चो आपका ग्रीन कलर का अगर कोई इंडिको कलर का होगा तो कौन सा शो करेगा यलो ब्लू कलर का होगा तो कौन सा आरेंज रेड दुन वेंग साथ। यह आपस में एक डूसरे के Particularly डिफरेंट होते हैं समझना आप कि है। अगर किसी इलेक्ट्रोन ने वोलेट का। अगर किसी इलेक्ट्रोन ने वोलेट वाला आपका एब्स यहां से यहां जाते तो आपके लेंडा की बढ़ेगी मतलब energy घटेगी क्या होता यहां से यहां जाते तो आपके लेंडा की वेल्यू बढ़ती है लेंडा मतलब wavelength लेम्टा मतलब वेवलेंद इस concept को ध्यान दे समझना मैं कल कुशन करा लो इससे लेंडा का मतलब वेवलेंद अब यहां पर energy equal to XC by lambda अब वेवलेंद की value बढ़ेगी तो energy की value कम होगी तो यहां से यहां जाएंगे तो आपकी क्या हो जहां से कर रहा है तो वह absorb कर रहा है वायलेट कलर का तो इमिट करते टाइम कौनसे कलर का शो करेगा ग्रीन कलर का इसी को हम बोलते कॉंप्लिमेंटरी कलर इसी को हम क्या बोलते कॉंप्लिमेंटरी कलर बात को ध्यान से एक और बार समझना अगर देखो कोई अगर आपका वायलेट कलर कर रहा है तो odd का अब्जोंग करेगा नहीं समझ बाया है तो रिखो यहां पर फर में एक ball doğru रिफ क्ली में बनाता हूं कि यहां पर में यहां विख स्मझते हैं यहां पर में आप लोग hai का कोंप्रिमेंटरी मेडाता हूं उसको समझ Support यह विब ग्यो ठीक है अब अगर माल लो कि कोई है अगर यह यह वाला एब्सॉर्ब कर रहा है तो इमिशन कुंसा वाला करेगा यह वाला emission करेगा माल लिया ठीक है ये वाला emission करेगा अगर ये वाला absorb करेगा तो ये वाला emission करेगा अगर ये वाला absorb किया तो ये वाला क्या करेगा emission करेगा just उसका इस तरफ वाला पार्ट just उसका इस तरफ वाला पार्ट just उसका इस तरफ वाला पार्ट अगर ये वाला किया तो जश्ट अंसका यह वाला को सिट मेंटरिक इसको endured इसको क्या ब CMS की अधियू чего-anh ऊनुक्द में इसको इसको प्ली मेंटरिक अधुरी में कि इसको क्या बोलाएं इस पर क्मिंटरिक्या है तो कलर वी इसको हम क्या बोले हैं कॉंप्लिमेंटरी कलर वी बात क्लियर है यह एक तरीका है आप लोगों का यहां पर कलर शो करने का अब इसमें यह चीज़ समझ रखो कि अगर हाई वेल्यू लेम्डा अगर लेम्डा की वेल्यू हाई वाला एब्जॉर्ब करता है तो वह कौन ही में रीजन पहला बिम अपको बताई को यहां मै वड़ा के ब somehow बता कि अगर मेरा ऐसा हो जाता है have a powerful do our only amb давно को बता हम अगर आप को जाता है वाई यहां यह लिए वे यह को जाता है तो इहां पर कैसा हो जाएगा अगर यह आपका फुल फिल्ड हो गाए मतलब जएड़न प्लस टू माल लेता हूं जएड़न प्लस टू वाला तो एक दो तीन चार पांट छह साथ आठ नो दस तो यहां पर कैसा हो जाएगा किनळ से और नो एनिight यहाँ पर तो कट यह पार्टियली फिल्ड है कि यह का पार्टियली फिल्ड है यह जब आपका पॉसेली फिल्ड नहीं होगा तो यह आपका उसे नहीं करे तो कलर क्यों खटा यह बटा लेकिन इसके पास अंपैर उलेक्ट्रोन भी रेना चाहिए ठीक है तीन रिजन अब जुसरा क्या है इश्ञता रिप्ट ठीक है अन्पेर ए्लेक्ट्रोन ऑप करते बैट्यों Digital Direct changes को पढ़ाऊनल्यक्त यह एडवांस के लिए प्राइशन तो मुल्म्म पर विल्वर nell को Durham तो आपका दूसरा है और Theo आपकर देते खोजिए जैसे एफी प्लस टू का बनाएंगे तो एफी प्लस टू का क्या होगा बच्चो यहाँ पर और गन 3D6 जब आप 3D6 बनाओ बनाओ एक दो तीन चार पांच चे यह अनपयर बच गे न इसी वज़यसे आपका और आपका ब्राउन कलर का घ्वर खू अगर अन meditation होगा तो यह इस से होगा इसमें पांच आनपयर illustration होने कुंसे पांच अनपेर एलेक्ट्रों तो अनपेर एलेक्ट्रों की वज़े से कलर शो करता है और कलर शो करता है इसका मतलब वो टीडी ट्राजिशन स्टेट में जाता है उपर नीचे होता है जैसे मैंने अभी पहले बताया था ठीक है आप समझ देते अगला तीसरा चार्ड डैंसिटी अब देखो यहाँ पर यहे इंपोटेंट क्यों है यह वाला इंपोटेंट क्यों है आप इसके एक्जाम्पल में बतावता था जैसे सी-र 2-072 माइनस अगर मैं यहाँ पर सी-र का शुआधिशन नमर निकालना चाहों तो यहाँ पर सी-र का शुडिशन वह समर किसे से आएगा टू एक्स प्लस-7 मायनस हो वह वो टू इक्वल टू कितना आ गया प्लस-6 आ गया तो यहां पर सी एर प्लस-6 अब सी आर प्लस-6 का मतलब क्या है और नैं थ्रिडीटीज भी जरो होगा यहां पर यहां से यहां आपने चार्ज को ट्रांसफर करता है चार्ज को आपको ट्रांसफर करता है इसी तरीके का एक और इक्जामपल यह ध्यान रखो यह इंपोटेंट है यह मैं पक्का दूंगा ठीक है तक आप लोगों को याद रहे हमेशा के लिए देखो यहां पर एमनों फॉर माइनस आप देखो एमनों फॉर माइनस क्या यह कलर शो करेगा यह आपका एक्शली में पहले बता देता हूं य तो किसे आएगा एक्श प्लस फॉर माइनस टू एक्वल टू माइनस वन एक्ष एक्वल टू प्लस सेवन और एमन प्लस सेवन का जब मैं इलेक्ट्रोनीक कॉन्फिग्रेशन लिखना चाहूं तो क्या आएगा बच्चो और गन 3D0 4S0 तो अब यहां पर भी क्या है बेट ट्रांसफर कर रहा है कहां से कहां ट्रांसफर हो रहा है एलेक्ट्रोन का ट्रांसफर हो रहा है एलेक्ट्रोन का क्या हो रहा है बच्चो यहां पर ट्रांसफर हो रहा है कहां से कहां हो रहा है बच्चो इस बात को आप समझ सकते हो ऑक्सीजन से लेके एमन की तरफ करेंगे वो हम इसी से related questions को de-deal करेंगे फिर आपको और अच्छे से concept को समझने में बारी की मिलेगी concept में आप लोगों को अब इसके आगे कल हम discuss करेंगे stability of complex compound क्या discuss करेंगे stability of complex compound I hope so कि आपको आपको यहां तक का lecture समझ में आया होगा so thanks for watching this